हेलो स्टूडेंट्स, अध्याय बारह हीरोन का सूत्र हम लोग स्टार्ट कर चुके हैं और इसके पहले हमने इसका इंट्रो वीडियो देखा और साथ में हमने ये भी देखा कि इसका जो है अर्ध परिमाप कैसे निकाला जाता है। आज हम अध्याय को उदाहरण एक से शुरू करेंगे और ये आपकी बुक में 240 पेज पर दिया गया है, तो बहुत ही अच्छे तरीके से समझेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करें, इसमें दिया गया है कि एक त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। मतलब हमें त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है और यहाँ पे इन्होंने केवल हमें दो भुजाएं दी हैं, आठ सेंटीमीटर और ग्यारह सेंटीमीटर, और इसका जो परिमाप है वो हमें दे दिया है बत्तीस सेंटीमीटर। तो इसको कैसे करोगे? देखिए, सबसे पहले तो हम एक त्रिभुज बना लेते हैं यहाँ पे एक नमूना आकृति के तौर पर, ताकि हम उस चीज़ को अच्छे से इमेजिन कर पाएँ। तो देखिए, यहाँ पे हमने एक त्रिभुज बना लिया, ये इस तरीके से। यहाँ पे कोई भी हम नमूना आकृति बना सकते हैं। तो इस तरीके से हमने बना लिया। अब अब इसे हम नाम दे सकते हैं, जैसे कि ए, बी और सी। अब हम मान लेते हैं कि हमें दो भुजाएं दी गई हैं और वो दो भुजाएं हैं, एक है ग्यारह सेंटीमीटर और एक है आठ सेंटीमीटर। तो ये जो छोटी वाली है इससे तो ये छोटी है, तो इसे हम मान लेते हैं कि ये है आठ सेंटीमीटर और ये जो है ये है ग्यारह सेंटीमीटर। ठीक है, बाकी की ये हमें ज्ञात करनी है, लेकिन इसका परिमाप हमें दिया गया है। तो जो हमें पहली भुजा दी रहती है उसे हम ए मानेंगे और जो दूसरी भुजा दी हुई है इसे हम बी मानेंगे। ठीक है, तो हम लिखेंगे हमें दिया है, यहाँ पे हम लिखेंगे दिया है, और पहली भुजा ए बराबर हमें दी गई है आठ सेंटीमीटर। उसके बाद बी, बी बराबर दूसरी भुजा जो हमें दी गई है वो हम लिख लेंगे, जो कि है ग्यारह सेंटीमीटर। इसके बाद तीसरी भुजा हमें नहीं दी गई है तो तीसरी भुजा हम क्वेश्चन मार्क लगा देंगे और परिमाप यानी कि तीनों का योग यानी A plus B plus C, तीनों का योग हमें दिया गया है बत्तीस सेंटीमीटर, यानी परिमाप हमें दिया गया है।
यहाँ पे हम लिख भी सकते हैं कि ये जो है वो परिमाप हमें दिया गया है, कितना है बत्तीस। अब परिमाप हमें भले ही बत्तीस दिया है, लेकिन परिमाप क्या कहलाता है, तीनों भुजाओं का योग। तो हमने लिख लिया a plus B plus C बराबर बत्तीस। अब यहाँ पे देखा जाए तो a का मान कितना है आठ, तो हम a की जगह पर रख देंगे आठ, फिर प्लस लगा है तो प्लस लगा देंगे, फिर b, b का मान कितना है ग्यारह, तो यहाँ पे रखेंगे ग्यारह, प्लस c का मान हमें ज्ञात करना है, बराबर कितना हो जाएगा बत्तीस। ठीक है, अब क्या होगा, ग्यारह और आठ इन दोनों को जोड़ लेंगे तो हो जाएगा उन्नीस, और प्लस सी ज्यों का त्यों, और बराबर में हो जाएगा बत्तीस। ठीक है, अब देखिए उन्नीस सी के साथ तो जुड़ और घट नहीं सकते हैं, तो हमें संख्या को संख्या की तरफ करना पड़ेगा। तो इस उन्नीस को इस बार नहीं लिखेंगे, इस सी को लिख लेंगे, क्योंकि सी के आगे जो प्लस है वो तो माना ही जाएगा। तो हमने लिख लिया सी, प्लस का सी ही है ये, फिर लगा है बराबर तो बराबर लगा दिया, फिर लिखा है बत्तीस तो बत्तीस लिख दिया। और ये जो इसके सामने कोई भी चिन्ह नहीं था तो ये प्लस का माना जाता है, और इसका कर दिया इस तरह पक्षांतर, तो ये माइनस का उन्नीस हो गया। अब बत्तीस में से जब उन्नीस घटा दोगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा, यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, बत्तीस और उन्नीस, दो से मान लेते हैं बारह, बारह में से यहाँ पे तीन चले, नौ चले जाएंगे तो बचेगा तीन, और यहाँ पे दो में से एक चला जाएगा तो बचेगा एक, तो सी का मान आएगा तेरह। तो तीसरी भुजा हमें मिलेगी तेरह सेंटीमीटर। तीसरी भुजा मतलब त्रिभुज की हमें तीनों भुजाएं पता होनी चाहिए, तभी हम हैरो का सूत्र लगा के इसका क्षेत्रफल ज्ञात कर सकते हैं। तो तीसरी भुजा हमने ज्ञात कर ली है। तो क्या किया है, हमें दो भुजाएं दी गई थी और त्रिभुज का परिमाप दिया गया था। तो परिमाप का मतलब होता है a plus B plus C, तो हमने इसके बराबर कर दिया, a और b के मान रखे तो c का मान मिल गया तेरह सेंटीमीटर। अब हैरो के सूत्र की यदि हम बात करें तो हम देख सकते हैं कि ये है हीरोन का सूत्र। अब इसमें a, b और c के मान तो हमारे पास हैं। A का मान कितना है आठ, b का मान कितना है ग्यारह और c का मान हमने निकाल लिया है जो कि है तेरह सेंटीमीटर। लेकिन यहाँ पे जो s है इसका मान अभी तक नहीं है, और s यहाँ पे देखिए कितने बार है, तो s का मान निकाल लेंगे। S क्या है, सेमी पैरामीटर, तो यहाँ पे लिखेंगे अर्ध परिमाप जो कि त्रिभुज का ही है, तो हमने हेडिंग डाल दी अर्ध परिमाप।
और ये अर्ध परिमाप यानी सेमी पैरामीटर, इसे हम एस से प्रदर्शित करते हैं। और एस का जो मान होता है वो परिमाप का आधा होता है, यानी a plus B plus C का आधा। लेकिन हमारे पास a plus B plus C का मान तो बत्तीस दिया गया है। यदि हम क्वेश्चन में देखें तो हमें परिमाप दिया गया था बत्तीस सेंटीमीटर दिया गया था ना, तो इसी का आधा कर देंगे तो अर्ध परिमाप हो जाएगा। तो अर्ध परिमाप निकालने के लिए परिमाप यानी बत्तीस सेंटीमीटर का क्या कर देंगे, आधा, तो कितना आएगा सोलह सेंटीमीटर। और परिमाप और अर्ध परिमाप दोनों सेंटीमीटर में ही लिखना, कभी भी सेंटीमीटर स्क्वायर यानी वर्ग मत चढ़ा देना, क्योंकि ये एक लंबाई ही होती है। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, अर्ध परिमाप जो है वो तो हमने निकाल लिया, ये एस का मान। तो अब हम हीरोन का सूत्र लगाकर इस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कर सकते हैं। क्षेत्रफल का मीनिंग ये जो अंदर का क्षेत्रफल है, अंदर का जो हिस्सा है ना, ये हम ज्ञात कर सकते हैं। ठीक है, तो वो कैसे ज्ञात होगा, इसके लिए हम हीरोन का सूत्र लगाएंगे। तो हेडिंग डालेंगे हीरोन का सूत्र, और ये त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करता है, तो यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर, और फिर ये फॉर्मूला लिख देंगे। तो ये देखिए, आपको इस तरीके से लिख देना है। अब इसको मैं साइड में रख देता हूँ। यही हीरोन का सूत्र है। चलिए अब मान बस रखना है और ये आंसर आ जाएगा। सबसे पहले हम इसका अंडर रूट खींचेंगे, तो इसको खींच लेते हैं। ज़रूरत पड़ने पर इसको और आगे तक बढ़ा देंगे। ये देखिए, ये अब एस, एस कितना निकाला है हमने, सोलह, तो एस की जगह पर रख देना है सोलह। फिर कोष्टक लगा है तो कोष्टक लगा देना है, फिर एस की जगह पर सोलह, और ए का मान कितना है, पहले तो माइनस लगा है तो माइनस लगा दीजिए, और ए का मान देखना है ऊपर से, ए का मान है आठ, तो हम यहाँ पे सिंपली ए की जगह पर कितना रख देंगे आठ, फिर ये कोष्टक बंद कर देंगे, फिर दूसरा कोष्टक चालू, फिर एस की जगह पर सोलह, फिर माइनस है तो माइनस, और बी का मान कितना है चेक करिए जरा, बी का मान ग्यारह सेंटीमीटर है, तो बी की जगह पर हम यहाँ पे रख देंगे ग्यारह। ठीक है, और फिर एस, एस की जगह पर कितना रखोगे सोलह माइनस सी का मान कितना है, देखिए सी का मान तेरह निकाला था ना परिमाप से, तो ये तेरह रख देंगे। आया ना समझ में। इसके बाद फिर हम अंडर रूट पहले खींच लेंगे, तो इसके लिए हम इस तरीके से अंडर रूट को खींच लेते हैं। अब सोलह, ठीक है, और सोलह में से आठ चले जाएंगे तो कितना बचेगा आठ, क्योंकि आठ और आठ सोलह होते हैं। फिर सोलह में से ग्यारह चले जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कितने बचेंगे, देखिए सोलह है, ग्यारह चले जाएंगे तो पाँच बचेगा।
अब सोलह में से तेरह चले जाएंगे तो कितना बचेगा, तीन। ठीक है, क्योंकि तेरह और तीन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, सोलह। अब क्या करना है आपको, इन सबके आप गुणनखंड तोड़ सकते हैं और गुणनखंड तोड़ने के लिए सिंपल विधि है, मैं आपको अभी बता देता हूँ, जिससे ये बहुत आसानी से हो जाएगा। देखिए जैसे सोलह लिखा है तो सोलह के गुणनखंड कैसे तोड़ोगे, दो अट्ठे सोलह, फिर दो से दे दिया दो चौके आठ, फिर दो से दे दिया दो दूनी चार, फिर दो से दे दिया दो एकम दो, तो कितना हो गया एक ही दो गुणित दो गुणित दो गुणित दो, है ना, हुआ कि नहीं। तो अब इसको हम लिख सकते हैं कि चार बार दो का गुणा कर देंगे तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह। तो यहाँ पे हम वही लिखेंगे दो गुणित दो गुणित दो गुणित दो, हो गया सोलह। अब आठ लिखेंगे तो आठ को कैसे लिख सकते हैं, देखिए आठ को यहाँ से लिख सकते हैं, ये किया था ना, अगर इस चीज़ को अगर हम दबा लें तो देखिए दो दूनी चार दूनी आठ, यानी तीन बार दो लिख दोगे, एक दो और तीन तो आठ हो जाएगा। फिर पाँच और पाँच का गुणनखंड पाँच ही आएगा और तीन का तीन ही रहेगा। ठीक है, अब इनकी जोड़ी बाहर निकालते हैं तो देखिए अंडर रूट के बाहर निकालना है तो अब अगली बार अंडर रूट नहीं लगाना है। तो देखिए ये दो है ना, तो दो की जोड़ी बन जाएगी, तो दो दो में से एक दो बाहर आ जाएगा। फिर यहाँ पे फिर जोड़ी बन जाएगी तो दो है ना, इसकी जगह पर एक बाहर आ जाएगा। फिर यहाँ पे जोड़ी बन जाएगी तो दो की जगह पर एक आ जाएगा। यहाँ पे इन तीन लोगों की जोड़ी नहीं बनी है, ना तो डबल दो है, ना डबल पाँच है और ना डबल तीन है, तो ये अंडर रूट के अंदर ही रहेंगे और इनका गुणा कर देते हैं, पाँच दूनी दस और दस यहाँ देखिए पाँच दूनी दस, दस दिया तीस, तो ये आ जाएगा तीस। ठीक है, तो अब हम चाहें तो यहाँ पे इन दोनों का गुणा कर सकते हैं, तीनों का, तो दो दूनी चार और चार दूनी आठ, तो आठ अंडर रूट थर्टी यानी तीस, ये होगा त्रिभुज का क्षेत्रफल और यही हमारा आंसर आ जाएगा। तो लिखेंगे अतः अभीष्ट त्रिभुज का क्षेत्रफल आठ अंडर रूट तीस होगा। तो इस तरीके से आपको इसे करना है। अब एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अच्छे से नोट्स बनाते चलिए, एक एक क्वेश्चन अच्छे से करना है। तो ये पहला भाग, इसके बाद यहाँ पे, इसके बाद ये, ठीक है। तो अब अच्छे से आप कर लोगे, एक बार प्रैक्टिस कर लेना जैसे मैंने कराया है ना, आप एक बार खुद से रफ में प्रैक्टिस कर लो अच्छे से और फिर उसके बाद ही उदाहरण दो देखना, ठीक है। Thank you.